छिंदवाडा के कोल इंडिया लिमिटेट में मजदूरों को लेकर बनी इलाज पॉलिसी का विरोध हो रहा है बताया जा रहा है कि सेवा मुक्त होने के बाद जो रासी कमपनी जमा करा रही है उसका कोई डिकुमेंट नहीं दिया जा रहा जिसके कारण मजदूर परिशान हो रहे है चिंदवाडा में कोईला माइन्स कोल इंडिया लिमिटेट की पॉलिसी को लेकर मजदूरों ने विरोध जताया है बताय जा रहा है कि कमपनी में जो भी कारण मजदूर से वामुक्त होंगे उनका कमपनी दोरा बीमार होने पर इलाज किया जाएगा और इसी इलाज को लेकर सालाना 40,000 रुपए कटोती की गई लेकिन इस कटोती का कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं दिया गया जिसको लेकर मैजूरों के इंटक यूनियन अद्यक्षन है कोल इंडिया लिमिजिट के डारेक्टर के नाम एक पत्र लिखा है मैं आप सबको जांकारी देना चाहरा हूँ कि आपको अगबत करना चाहता हूँ कि पिछले एक वर्स पहले कोल इंडे के दौरा आज कादेश आया था तो शादेश में इस बात का उलिख था कि जो मेडिकल के नाम से इसके स्कीम चला जा रही थी वो स्कीम का नाम था हमारा कंट्रिवेटरी पोस्ट रिटार्मेंट मेडिकर स्कीम पर नौन एक्जिटीव और एक्जिटीव के लिए दोनों के लिए था तो यह इसकीम जो आई थी पहले ही इसकीम में यह होता था कि कामगार रिटार होता था उससे अलग अलग वर्षों का निर्धारन था तो अभी जब कोल इंडे ने कादेश निकाला उस कोल इंडे के आदेश में बहुत सारे मजदूरों ने टेड़ों ने विरूद भी किया था कि जो कामगार काम कर रहे हैं उनका भी 40,000 रुपए काटने का आदेश आ गया था तो प्रती महा उनलों को सबका 2,000 रुपए प्रती महा ऐसा कटा लगबग सभी कामदारों का और एक कामदार से 40,000 रुपए उन्होंने कोल इंडे ने जमा करा लिया जबकि ये रिटार्मेंट के बाद जमा होता था आज ये सारे कामदारों का पैसा गट गया है। मैंने मनिन सेमड्य साफ को इस बात के पत्र प्रत्र के पड़र किया है, कि जो पैसा कटा हुआ, जिसस्कीम के लिए पैसा कटा है, उस रिटावब पत्र हमको दीजिये, और अभी तक वह कोले ने पैसा काट लिया है, और वह प्रमाणपत्र अभी तक ने दिया तो कैसे पता चलेगा प्रितिक कामगर का जो पैसा कटा है किस एक़ॉंट में गया कैसे गया और वह प्रमाणपत्र आप जब तक नहीं देए तो क्या वह उस स्कीम के लिए इलिजिबल होगा क्या पातता रखेगा यदि आप प्रमाणपत तो निश्रित रूप से आगे चल के पर भुष्ण उसको काम आएगा आज तरंगीत की सवर लहरियों से सांस्क्रेट एक ताने बाने तक छंबल के पीड़ों से लंगसलवाद्यों के गर्ड़ था जोपड़ी से मेहनों तक, ठेलों से मेलों तक, पकदंडियों से सडकों तक, गाउं से शेहरों तक, व्यापार से उद्योगों तक, राज़्टीती से कूट मीती तक, दखन न्यूज, आपके हत्प, आप देख रहे हैं दखन न्यूज